और सबसे बड़ा असर क्या आया कि जो व्यापारी सिर्फ बर्बरी का प्रमोशन करते थे, अब ब्लैक बंगाल में भी आ गए हैं।
हम्म।
एक समय था कि हम वैक्सीन बॉक्स लेकर गांव-गांव घूमते चलते वैक्सीन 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 का हमने इतना लोगों को जागरूक कर दिया वीडियो के माध्यम से, आपके वीडियो के माध्यम से, कि आज गांव के किसान भी वैक्सीन के बारे में जान गए और वैक्सीन खोज रहे हैं।
हम्म। जी जी। हम्म।
हमारे जागरूकता अभियान की वजह से व्यापारियों को तो नुकसान होता है, इस बात को हम स्वीकार करते हैं।
जी।
व्यापारी को हम शिकायत नहीं कर रहे हैं, होता है, कारण कि उनका बर्बरी नहीं बिक रहा, देसी का जलवा आ गया, वो लोग एक नया चाल चल दिया।
जी। जी। अच्छा।
एक बिहार का ही मीडिया है, लंगूर की एक सोच, जब सुधीर कुमार बुरा आदमी है, जब सुधीर कुमार बुरा आदमी है लंगूर के नज़र में, तो तुम अपने चैनल पर जितना वीडियो मेरा चल रहा है सबको डिलीट मार, डिलीट मार दो।
हम्म। दोस्तों नमस्कार, मैं हूं पवन कुमार सिंह और आप देख रहे हैं biharstory media का धंधा पानी ब्लॉग। इस वक्त मैं खड़ा हूं एक ऐसी जगह पर जहां पर बकरी पालन का गुरुकुल चल रहा है और बता दूं कि ये भारतवर्ष का सबसे बड़ा goat farming का गुरुकुल है, जहां एक साल के अंदर हजार से भी ज्यादा विद्यार्थी ऑफलाइन और ऑनलाइन के जरिए ट्रेंड किए जाते हैं, बिल्कुल देसी अंदाज में, बहुत ही साधारण तरीके से, लेकिन ज्ञान जो मिलता है वो बहुत अनमोल मिलता है। और इस गुरुकुल के जो नायक हैं Sudhir Sir का बहुत अभिनंदन और स्वागत।
धन्यवाद पवन जी, धन्यवाद। जो आप बोले कि बहुत साधारण तरीके से, तो जी बकरी पालन का ट्रेनिंग बकरिए वाला अंदाज में होता है, हाई फाई वाला अंदाज में ना।
<laughs> जी जी।
तो धरती से जो धरती वाला ट्रेनिंग है ना, धरती पर रखकर होगा, हवा हवाई की क्या बात करना है।
जी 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 सही बात है। आजकल यूट्यूब पर आप देखते हुए कहीं-कहीं बहुत हाईटेक तरीके से भी इस चीज़ को किया जाता है, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि ये बकरियां जो हैं आखिरकार कहाँ रहेंगी, उसी साधारण अंदाज से, साधारण तरीके से रहेंगी, <laughs> वो तो हाईटेक में रहेंगी नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है।
जी तो Sudhir Sir के साथ जब मैं होता हूं तो पहले बात करता हूं कुछ विषयों पर। अ, गर्मी का दिन है, इसमें बच्चे और बकरियों में जो है दस्त की शिकायत आ रही है और आज उसी पर हम लोग बात करेंगे कि ये जो दस्त है उसका कैसे इलाज करें, कैसे रोके थामे।
देखिए, दस्त के लिए बहुत कॉमन समस्या है, सिर्फ गर्मी में ही नहीं, कभी भी हो सकता है।
जी।
लेकिन कभी-कभी जैसे बहुत ज़्यादा गर्मी है और आपका बकरी गर्मी को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा है, खास करके छोटा बच्चा, तो उसमें भी दस्त होने लगता है, डाइजेस्टिव सिस्टम खराब हो जाता है।
जी। जी। जी जी।
तो दस्त के लिए सबसे आम बात क्या करते हैं घरेलू, यदि कुछ भी नहीं है, गर्मी की वजह से यदि हो रहा है तो यदि किसी घर में मट्ठा है, मट्ठा उम्मीद करते हैं बिहार के लोग समझते होंगे, तो मट्ठा में हल्का सा फिटकरी घोर के पिला दीजिए, उससे भी ठीक हो जाता है, क्योंकि वो गर्मी की वजह से हुआ है और मट्ठा का तासीर ठंडा है, तो उससे भी हो जाएगा।
जी। जी जी। अच्छा। हम्म। अच्छा अच्छा।
और उससे कंट्रोल ना हो रहा है, क्योंकि दस्त का तो बहुत सारा कारण होता है, और यदि वीडियो चलेगा पूरा देश में तो कहाँ क्या हो रहा है, लेकिन मट्ठा से भी ठीक हो जाएगा। उससे भी ना हो रहा है तो चाय पत्ती लगभग हर एक घर में होता है, चाय पत्तियाँ खिला दीजिए, या आप जो चाय पीते हैं फेंकिए नहीं, उसको पत्तियाँ खिला दीजिए, उससे भी कंट्रोल हो जाएगा।
हम्म।
और अपने फार्म पर नेबलॉन पाउडर एक आता है, आयुर्वेदिक है, उसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, वो भी हर हाल में रखना चाहिए।
हम्म।
नेवलोन पाउडर पानी में घोल के पिलाइए, सारा डोज वगैरह उस पर लिखा हुआ है, तो आपका फार्म कंट्रोल में रहेगा, दस्त वाला समस्या नहीं। लेकिन उससे ज़्यादा अच्छा क्या रहेगा कि आप अपने बकरियों को ये जो गर्मी वाला मौसम है, गर्मी से बचाइए। गर्मी से बचाइए मीन्स क्या करना होगा, पछिया हवा तो डायरेक्ट बकरी पर लगना ही नहीं चाहिए। बकरी तो हल्का फुल्का बर्दाश्त कर भी लेती है, लेकिन छोटा बच्चा का इम्यून पावर बहुत कमज़ोर रहता है, तो हो सकता है कि लू मारे, आ लू मारे, बच्चा हाँफ रहा है, मुंह से लार गिर रहा है, दस्त हो रहा है, अब आप समझ रहे हैं कि बस दस्ते हो रहा है, क्योंकि किसान उतना ट्रेंड नहीं ना है, आप किसान हैं, वो कोई पकड़ पाएंगे कौन, जो एक्सपर्ट रहेंगे, लक्षण के आधार पर Animal Health Worker या प्राइवेट कर्मी ही पकड़ लेंगे, ठीक ना।
हम्म। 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 जी।
उससे अच्छा आप हवा लगना ही नहीं दीजिए, और शेड का ऐसा बनावट रखिए कि उसके अंदर ऊपर का टेम्परेचर जो है गर्मी नीचे ना आए, तो लू लगबे नहीं करेगा।
हम्म। जी। जी जी। अच्छा।
अधिकांश किसान लोग क्या किए हुए रहते हैं, करकट का बनाए हुए रहते हैं, गर्मी मारता है ऊपर से नीचे की ओर। और साथ ही साथ गर्मी के दिन में कम से कम तीन चार बार ताज़ा पानी बकरियों के सामने रखिए।
हम्म।
हाँ, कुछ किसान सर बकरी को पानी कितना बजे पिलावेंगे? अरे यार कितना बजे टाइमिंग का फिक्स होता है क्या, उसको कब प्यास लगल है?
अच्छा।
अपने से आप दिन भर में तीन चार बार बदल दीजिए, जिसको प्यास लग रहा है आके वो पानी पी लेगी।
हम्म। हम्म।
सोचिए खाली सुबह शाम पानी पिलावें, टाइम एकदम पता नहीं कहाँ कहाँ से लोग देख लिया, उस वीडियो देखा है कि ट्रेनिंग लिया है, दोपहर में पानी गर्म होल है, बकरी तो पानी गर्म पानी पिएगी नहीं, शरीर उसका डिहाइड्रेट हो जाएगा, लू तुरंत मारेगा।
जी।
साथ ही साथ यदि कोई किसान बकरी को यदि नमक नहीं दे रहे हैं तो गर्मी के मौसम में बकरियों को नमक जरूर दीजिए, या तो खाना में मिला कर दीजिए या पानी में घोल कर दीजिए।
हम्म। जी।
बड़ा बकरी है तो आठ से दस ग्राम, यदि छोटा बच्चा है तो तीन से पाँच ग्राम, इस तरह से कीजिएगा तो लू भी नहीं लगेगा।
जी।
दस्त वाला जो उपाय बताए उससे भी आपका दस्त भी कंट्रोल हो जाएगा, बहुत आसानी से हो जाएगा।
वाह।
और उम्मीद करते हैं कि किसान को अच्छा लगे तो ये वीडियो ना ग्रामीण स्तर तक जाना चाहिए।
हम्म। जी। जी जी।
होता क्या है कि हमारा वीडियो अक्सर हम अभी सर्वे करते हैं तो गांव के जो दो चार बकरी पाले हुए हैं उन तक अभी नहीं पहुंच पा रहा है।
हम्म। जी।
इसका मतलब है कि आप लोग शेयर नहीं करते हैं, शेयर कीजिए ताकि गांव के किसान को भी फायदा हो।
जी। सही बात है। अ, Sudhir Sir का जो भी प्रयास रहता है, जो भी इनकी मेहनत होती है, उस सारे के पीछे एक ही सार है कि वो चाहते हैं कि किसान आगे बढ़े, अच्छे तरह से अ, व्यवसाय करे। और इसीलिए सर की जो जागरूकता अभियान है वो बहुत पॉपुलर है इस कंट्री में। और अ, बहुत सारे फैक्ट्स हैं। अ, क्या सर आपके जागरूकता अभियान में जो मेजर वर्क्स होते हैं वो थोड़ा सा परिचय ज़रूर करवाएं हमारे व्यूअर्स को।
देखिए, जागरूकता अभियान में होता है क्या है ना, किसान को जागरूक किया जाता है, किसान को जागरूक, और उसमें आपका मीडिया भी साथ देता है।
जी। जी।
किसान को जागरूक कैसे करते हैं, उसका क्या असर है, उस पर हम थोड़ा सा बता रहे हैं व्यूअर लोगों को। हालांकि अभी अभियान मेरा और चलेगा।
लोग देखे होंगे, जो हमारे पुराने व्यूअर होंगे, कि एक समय था कि हम वैक्सीन बॉक्स लेकर गांव-गांव घूमते चलते वैक्सीन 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 का हमने इतना लोगों को जागरूक कर दिया वीडियो के माध्यम से, आपके वीडियो के माध्यम से, कि आज गांव के किसान भी वैक्सीन के बारे में जान गए और वैक्सीन खोज रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी जी। हम्म।
पहला असर। दूसरा चीज़ आप देखे थे कि हम अजोला के भी जागरूकता अभियान चलाए थे, लोग आज अजोला भी खोज रहे हैं।
हम्म।
लीवर टॉनिक का अभियान चलाए कि सस्ता में घरेलू दीजिए, कोई साइड, उसका भी लोग घरे घर यूज कर रहे हैं किसान।
हम्म हम्म।
मैक्सिमम आप भी घूमते हैं देखते हैं।
हम्म हम्म।
इमरजेंसी में स्वयं इंजेक्शन कैसे दें, इमरजेंसी वाली बात ऐसे देना नहीं चाहिए।
हम्म।
कितना किसान हमारा उस वीडियो को देखकर अपने से करने लगे, हालांकि करना नहीं चाहिए, हम सलाह नहीं देते हैं, वो इमरजेंसी में हम किए थे।
हम्म, जी जी।
तो जागरूकता अभियान से कहीं ना कहीं असर आ रहा है। दूसरा चीज़, हमारे टिप्स को भी आजमा रहे हैं लोग और काफ़ी फायदा कमा रहे हैं।
जी। हरा चारे के बारे में भी सर आपने बहुत सारी चीज़ बताई।
हरा चारा के बारे में जागरूक किए, नस्ल के बारे में हमने जागरूक किया कि बिहार और झारखंड के क्लाइमेट में कौन सा नस्ल यहाँ के लिए ज़्यादा अच्छा रहता है, उस पर भी हमने किया।
जी।
उसका असर क्या आया, किसान तो हमारे बातों को माने ही माने और देसी बकरी का पालन करने लगे।
हम्म।
और सबसे बड़ा असर क्या आया कि जो व्यापारी सिर्फ बर्बरी का प्रमोशन करते थे, अब ब्लैक बंगाल में भी आ गए हैं।
हम्म। जी, ये सबसे बड़ी जीत है। <laughs>
जीत नहीं कहिए, जागरूकता कहिए कि हमारे किसान इतना जागरूक हो गए कि ब्लैक बंगाल बोले कि ब्लैक वाला न रखिएगा, कैसे न रखिएगा।
जी। जी। हम्म।
आप देख लीजिए, जो व्यापारी पहले ब्लैक बंगाल की शिकायत करता था, खाली बर्बरी बर्बरी बर्बर बर्बर करता था, सब लोग ब्लैक बंगाल पर आ गए।
हम्म हम्म। जी जी। जी सर, ये बहुत बड़ा बदलाव हुआ है, बहुत बड़ा बदलाव हुआ है।
तो लेकिन एक देखिए, वीडियो जो लोग देखते होंगे सोचते होंगे कितना आसानी से जागरूकता अभियान चलता है।
हम्म। हम्म।
मेरे दोस्त बता दूं कि इसके लिए मुझे काफ़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ता है।
जी।
मुसीबत क्या होता है, व्यापारियों का टीम हमारे खिलाफ हो जाता है। <laughs> और जो हमारे पुराने व्यूअर होंगे वो लोग देखते भी होंगे कि जो भी व्यापारी या बर्बरी का प्रमोशन करने वाले थे, हमेशा अपने वीडियो से हमारे मुझे गाली देते आए हैं।
जी। लेकिन वो व्यापारी सर जो गलत करते हैं, वो व्यापारी जो है गलत करते हैं।
हाँ,
व्यापारी होना कोई बहुत बुरी बात नहीं है, व्यापारी होना मैं भी उसके खिलाफ, लेकिन कुछ व्यापारी जो होते हैं जिनके वजह से उन बिना टीकाकरण के, बिना किसी चीज़ के जान रहे हैं कि यहाँ के क्लाइमेट में वो बकरी सूटेबल है, बेच देते हैं।
अब अब देखिए, अब इसमें एक रोचक वाक्य बता रहे हैं।
जी जी।
हमारे जागरूकता अभियान की वजह से व्यापारियों को तो नुकसान होता है, इस बात को हम स्वीकार करते हैं।
जी।
व्यापारी को हम शिकायत नहीं कर रहे हैं, होता है, कारण कि उनका बर्बरी नहीं बिक रहा, देसी का जलवा आ गया, वो लोग एक नया चाल चल दिया।
जी। जी। अच्छा।
एक बिहार का ही मीडिया है, लंगूर की एक सोच,
<laughs> अच्छा, हाँ।
वो पहले कुछ दिन हमारे साथ चला, व्यापारी लोग उसका क्या किया कि अपना पार्टनर बना लिया, क्योंकि वो पहले आम और लीची का व्यापारी खुद था, पिछला साल उसको नुकसान हुआ, तो उस लंगूर को लग गया अंगूर हाथ में।
हम्म। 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 जी।
वो देखा करे यूपी में जा रहा है आठ हज़ार नौ हज़ार को बर्बरी ला रहा है, यहाँ अठारह हज़ार बीस हज़ार में बेच रहा है।
हम्म। हम्म।
तो देखा कि पैसा हमारा भी है है, मीडिया हमारा हमारा भी है है, तो ये कमो हम काहे नहीं करेंगे भाई।
हम्म।
तो जाके व्यापारी से मिल गया, हमारे ऊपर पूरा प्रेशर डालने लगा, सर ऐसा है कि आप देसी वाला बंद कर दीजिए। ठीक है बरबरी में आप ना बोलिए, देसी वाला खाली बंद करना दीजिए प्रचार, चाहे बोलना, हम की कैसे होगा हो, तो ना सर आपको करना पड़ेगा। हमारे ऊपर प्रेशर डालने लगा, हमको प्रलोभन भी दिया सर आप भी आ जाइए पार्टनरी में।
हम्म।
हमने कहा है साला ये कुछ कर रहा है हमारा तू, हमने कहा हमारा से तो काम नहीं होगा, कहा हम भाई जमीन पर से उठ के ऊपर आए हैं, किसान के हित की बात करते हैं, तो हमको बोल रहे हो पार्टनरी में आ जाइए और ट्रेडिंग कीजिए, तो हम इनकार कर दिए तो हमारा से सब काम ना होगा।
हम्म। हम्म।
तो वो लंगूर को तो अंगूर मिला नहीं, तो अब क्या हो गया, अंगूर खट्टा।
हम्म।
जिस लंगूर को अंगूर न मिलेगा तो अंगूर को खट्टे न बोलेगा। तो हमको अब क्या करने लगा, तरह तरह के हमारे बारे में अफवाह उड़ाने लगा, नया नया कहानी रचे लगा। लेकिन ठीक है, हमारा विचार है कि भाई आप पूंजी निवेश कर चुके हो, तुम अपना ट्रेडिंग करो ना, तुम बोलो खुल करके हम यूट्यूबर नहीं हैं, हम ट्रेडर हैं, लेकिन वो तो बोल नहीं पाएगा।
व्यूअर्स चला के सर, व्यूअर्स तो सब जानते ही हैं, छह महीने की वीडियो देखेंगे तो सब सच्चाई पता चल जाएगी।
तो चलहाक नहीं, मुझे पशुपालकों पर पूरा भरोसा है, क्योंकि पुराने व्यूअर को याद होगा कि आज से दो साल पहले भी एक चैनल वाला ने हमको गाली दिया था।
हम्म। बहुत ऐसे लोग आए सर, कितने लोग आए और कितने लोगों को आ, हम लोगों ने पटका है, चित्त किया है, उन्हें सबक सिखाया है।
तो सुन सुन लीजिए पवन जी, तो सुन लीजिए, किसान लोगों ने उनको ऐसा सबक सिखाया कि उनका चैनल बिल्कुल बैठ गया, आज व्यू नहीं आता है।
जी जी जी।
उसी तरह इस लंगूर की सोच को भी किसान लोग मिट्टी चटा कर रखेंगे, ये मुझे भरोसा है अपने किसानों पर।
सही बात है, जो हित की बात नहीं करेगा, जो भविष्य की बात नहीं करेगा।
है
और आ, बिल्कुल Sudhir Sir के साथ हूं मैं, और आ, इनकी आ, बहुत बड़ी महानता है कि ये एक शिक्षक हैं और आदर्शवादी टीचर हैं। जी।
मुझे पवन जी आगे देखना है कि इस लंगूर की सोच के आगे क्या क्या नया नया चाल आता है, और उम्मीद है कि जितना भी नया चाल चलेगा या नया सोच लाएगा लंगूर की सोच वाला, किसान उसको मिट्टी चटा कर रखेंगे।
हम्म, हम्म। ये लोग प्रमोट कर रहे हैं ना सर कि अब क्या होता है कि आप जागरूकता अभियान के तहत जैसे यहाँ पे देश के कोने-कोने से भी आ, लोग आ रहे हैं, बकरी पालन शुरू कर रहे हैं। अब इन लोग का एक तरफ ये भी रहता है कि अच्छा Sudhir Sir जिस काम में लगे हुए उस काम को भी विघ्न बाधा उसमें डालो, तो वो अब समझाते हैं कि बिना ट्रेनिंग के जो है आ, दूसरे से बुलवाते हैं, जगह जगह जाते हैं, भाई कमाल कर रहे हैं।
नहीं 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 नहीं, ऐसा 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 है ना पवन जी, उस लंगूर को सोचना चाहिए कि जब सुधीर कुमार बुरा आदमी है, जब सुधीर कुमार बुरा आदमी है लंगूर के नज़र में, तो तुम अपने चैनल पर जितना वीडियो मेरा चल रहा है सबको डिलीट मार, डिलीट मार दो।
जी जी। हम्म।
है हिम्मत तो, तो डिलीट कहे नहीं मारता है, खाली बोलते रहता है। डिलीट मार के दिखाओ, तब किसान मानेंगे कि नहीं तुम सही हो। खाली वो झूठो मूठो बोले से हो जाएगा। तो बंदर के सोच अब तो यूट्यूबर रहे नहीं, वो तब ट्रेडर हुए हैं बकरी का।
जी। हम्म।
तो किसान को क्या करना है डिसाइड आपके हाथ में।
जी। चलिए सर, बहुत बहुत शुक्रिया। और परिचय करवाते हैं यहाँ पे जो हमारे भविष्य के जो प्रणेता हैं, जो लीडर्स बनेंगे अपने अपने फील्ड्स में, और ख़ास करके यहाँ पे ट्रेनिंग लिया है इन्होंने। इनसे पूछते हैं, सर कैसा रहा सेशन?
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम विश्वजीत कुमार हुआ।
कहाँ से आए हैं?
सारण डिस्ट्रिक्ट से आए हैं, नंदपुर गांव से।
सारण से आए हैं। आप सर?
मेरा नाम सुकांत है और झारखंड हजारीबाग डिस्ट्रिक्ट।
हजारीबाग से।
जी
आप सर?
मेरा नाम अभिमन्यु हुआ, मैं सोनपुर से आया हूँ।
अच्छा आप?
जी।
मेरा नाम मुकेश कुमार है, मैं मधुबनी जिला से है।
अच्छा, आप सर?
मेरा नाम रविंद्र कुमार है, मैं उत्तर प्रदेश सिद्धार्थनगर से। हाँ, सिद्धार्थनगर से।
उत्तर प्रदेश में कहाँ? सिद्धार्थनगर। आप सर?
मैं सर छत्तीसगढ़ से हूँ, मेरा नाम राजेंद्र कुमार सोम है।
छत्तीसगढ़ में कहाँ से?
गरियाबंद जिला सर, देवभोग ब्लॉक।
अच्छा, आप सर?
मेरा नाम पंकज कुमार है, मैं बिहार से समस्तीपुर जिला से आया हूँ सर।
अच्छा, आप?
मेरा नाम सुबंश कुमार है, हम मधेपुरा जिला से हैं, मेरा घर जयरामपुर से है।
वाह, क्या बात है। आप अपना परिचय दीजिए सर।
सहरसा डिस्ट्रिक्ट से हैं सर, मेरा घर बरसम है, मंगवार के पास।
मेरा घर बोकारो है सर, बोकारो से है, नावाडी है प्रखंड, और घर सूरी है बकरी टोला।
अच्छा, करते हैं bakri palan?
शुरू करने के लिए जा रहे हैं।
अच्छा, शुरू करने के लिए जा रहे हैं।
मेरा नाम सुरेश कुमार है, मैं बिहार के रोहतास जिले से हूँ।
अच्छा।
मेरा नाम रोशन कुमार, दरभंगा जिला से, सुनकी पंचायत से हूँ।
आप सर?
प्रभाकर सिंह, अरवल जिला।
अरवल जिला से। आप?
धनेश्वर उरांव, लोहरदगा जिला, झारखंड।
अच्छा।
थाना कुड़ू और गांव सिंजो पड़ता है सर।
अच्छा अच्छा। bakri palan शुरू करना है कि कर रहे कर रहे हैं?
बकरी, कुछ बकरी तो है तीस चालीस, लेकिन उसको और बढ़ाना चाहते हैं।
हम्म। अच्छा, आप?
सर मैं जय सिंह, राजस्थान से।
आप राजस्थान से आए?
जी सर।
राजस्थान में कहाँ से हैं सर?
सर मैं श्रीगंगानगर डिस्ट्रिक्ट सूरतगढ़ से।
अच्छा।
जी सर।
biharstory की वीडियो वहाँ भी देखते हैं लोग?
हाँ जी बिल्कुल सर, मैं कम से कम छः महीने से देख रहा था।
अच्छा।
और वहाँ पे पर्सनल प्राइवेट सेंटर भी है goat farming का, ट्रेनिंग देते हैं, और प्राइवेट गवर्नमेंट भी है।
अच्छा। अच्छा, तो आप बहुत दूर से आए हैं लेने के लिए यहाँ?
जी सर, मुझे Sudhir Sir उनको देखा तो मेरा मन सिर्फ इनके यहाँ ट्रेनिंग लेने का ही हुआ।
हम्म। अच्छा।
और मुझे आना में दो दिन लगा।
दो दिन लगा आपको यहाँ आने में राजस्थान से ट्रेनिंग लेने के लिए?
जी सर।
कैसा अनुभव रहा?
और मैंने जैसे सोचा उसे बढ़िया सीखने को मिला।
अच्छा।
जी सर। और हाँ जी, हाँ जी बिल्कुल सर।
सेटिस्फाइड है? चलिए, शुभकामनाएं। आप कहाँ से हैं सर?
सर महाराष्ट्र।
महाराष्ट्र से आए हैं आप? महाराष्ट्र में कहाँ से?
वर्धा जिला। वर्धा जिला।
वाह, कितनी किलोमीटर होगी सर यहाँ से लगभग?
मालूम नहीं, रात एक रात एक दिन लगा।
एक रात और एक दिन चौबीस घंटे। क्या करते हैं आप वहाँ पे?
नहीं सर, खेती खेती।
अच्छा, तो वहाँ पे वीडियो देखा है और फिर उसको आ, आपको प्रेरणा मिली कि आप आके ट्रेनिंग लेंगे।
हम्म, करके मैं यहाँ आया।
अच्छा, तो कैसा लगा यहाँ पे Sudhir Sir से मिलके?
सर ये अच्छा है।
कुछ विजन बना कि अब आगे जाके क्या करना है?
बहुत सर, हो करने का है।
करने का है। आप सर?
मैं दशरथ मरांडी, गोमिया प्रखंड, बोकारो जिला, झारखंड से हूँ।
झारखंड से हैं?
जी सर।
आप नए हैं अभी bakri palan में?
नहीं सर, है पहले से पाल रहे हैं।
पहले से कितनी बकरियाँ?
हाँ। अभी आठ दस बकरियाँ।
आठ दस हैं।
जी सर।
अच्छा, परेशानी आ रही थी पहले?
हाँ, थोड़ा बहुत आ रही थी तो समझ में नहीं आता था, एक दो बच्चा मरे भी इसमें।
अच्छा।
तो पता नहीं चला, तो फिर डॉक्टर को बुलाना, फिर उसी से सुई दवाई कराना।
तो यहाँ के ट्रेनिंग सेशन के बाद अब समझ में आया कि क्यों होता था?
जी बिल्कुल, अब तो लग रहा है कि हम खुद कर ही लेंगे।
अच्छा, चलिए, चेहरे की स्माइल बता रही। आप भी लिए हैं क्या bakri palan?
हाँ।
अरे वाह, इतना छोटा <laughs> उम्र में बकरी पालन की ट्रेनिंग, ये तो लगता है कि चौदह पंद्रह साल का होगा। कितना उम्र है?
सोलह।
सोलह साल का, वाह। क्या करते बाबू?
पढ़ते।
पढ़ते हैं। तो अभी बकरी पालन करोगे, आगे का पढ़ाई फिर?
पढ़।
हैं? घर में बता के आए हैं?
भैया भी हैं।
भैया भी हैं? अच्छा, दो भाई हैं सर। अच्छा, क्या बात है। तो दोनों भाई एक साथ ट्रेनिंग लिए हैं। तो आ, आ, कौन सा गांव बताया?
छत्तीसगढ़।
छत्तीसगढ़, बाप रे, इनके बड़े भाई कहाँ आ गए?
हाँ। हाँ।
अच्छा, आप ही हैं सर, आइए आइए आइए, आप ही के साथ आए हैं भाई। देखिए छत्तीसगढ़ से दो भाई एक साथ आए हुए हैं ट्रेनिंग लेने के लिए। तो कोई एक ले लेता है ट्रेनिंग?
नहीं सर, क्या है, दोनों को ठीक हो जाता है। मैं मैं इधर इधर हो जाऊंगा तो देखते ही करेगा।
अच्छा, इसलिए आप भी मतलब चलिए, मतलब सीनियर जूनियर दोनों एक साथ रहेंगे।
जी।
चलिए, बहुत अच्छा लगा भाई। देखिए छत्तीसगढ़, राजस्थान, महाराष्ट्र, इतनी दूर दूर से लोग आ करके ट्रेनिंग ले रहे हैं और आप कहते हैं जनाब कि ट्रेनिंग लेने की तो कोई ज़रूरत ही नहीं, बकरियां हैं, बकरियां तो पल जाएगी। अरे भाई, बकरी ही है, शेर नहीं है। शेर अपने आप को पाल सकता है, शेर का अपना भोजन जुटा सकता है, शेर अपना घर गुफा में खुद रहने की व्यवस्था कर सकता है। बकरियां, बकरियों को रक्षा करने के लिए, बकरियों के घर के लिए, बकरियों के भोजन के लिए सब चीज़ आपको सोचना है, उसके व्यवस्था, उसके मैनेजमेंट के बारे में, इसलिए ट्रेनिंग की आवश्यकता पड़ती है। तो चलिए, मिलता हूं बहुत जल्द फिर Sudhir Sir के साथ एक नए सेशन में, फिर नए एपिसोड में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।